आप देख रहे हैं भी एच्पी सी नियूज नमस्कार स्वागत है आपका मेरा नाम है विपिन बेबाग बुल्डोजर एक्सन पर सुप्रीम कोट की टिपनी के बाद अब सीम योगी आदितनाथ और अखली सियादव की बीच जोबानी जंग जारी है समाजवादी पार्टी के प्रमोख ने सीम योगी के बयान पर प्लटवार करते हुए कहा था कि जब सपागी सरकार आएगी तो ये बुल्डोजर गोरखपुर की ओर चलेंगे अब सीम योगी ने उस पर प्लटवार किया है तो अखली सियादव ने फिर जबाब दिया है दरसल सीम योगी ने राजमे सपागी सरकार बनने पर बुल्डोजर का रुख कोरखपुर की तरफ मोडने सम्मंदित अखली सियादव के बयान पर प्लटवार करते हुए से बलटबार किया है अखली स्यादब ने का है कि किसी को बोलने से पहले की समाजवादियों के डी एने में क्या है कम से कम डी एने का फुल फॉर्म तो बता दे जहां तक बुल्डोजर का सवाल है तो कैसा नया लेगा बुल्डोजर चला कि अब बुल्डोजर नहीं चल सकता जो लोग बुल्डोजर लेकर डराते थे, जगे जगे लोगों के घर गिरा देते थे, क्या नक्षा मांगते थे, सभा प्रमुक ने कहा कि अगर नक्सा ही सवाल है, तो सरकार ये बताए कि क्या मुक्रमुन्तरी आवास का नक्सा पास है, और कब पास हुआ था, ये भी बतादे, या कागज दिखा दे, इसका मतलब ये हुआ कि आपने जान बूजगर किया है, जिने आपको नीचा दिखाना था और आपकी सरकार के हिंकार पर आपने जान बूजगर बूल्डोजर चलाए है, बतादें, इससे पहले सीम योगी ने कहा था कि अखलेस यादव और उनके चाचा वैपूर्व कैवनेट मंतरी शिपाल सिंग यादव की भेडियों से तुलना करते हुए आरूप लगाया के वर्स, 2017 से पहले सरकारी नोकरी के नाम पर चाचा और भतीजा वसूली करते थे। बतादें, अखलेस यादव और सीम योगी में बूल्डोजर पर जुवानी जंग दो दिन से जारी है, अभी के लिए से बिताएं, नमस्क्राइब साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं, बेल आइकन, साथ हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताएं, और वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल न भूलें